Dosto Aaj ke is video में हम सीखेंगे कि साल 2024 में आप जाति प्रमाण पत्र के लिए कैसे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं घर बैठे बिल्कुल फ्री में। उसकी पूरी स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस बताई जाएगी। साथ ही साथ इस जाति प्रमाण पत्र को बनाने में क्या गलती नहीं करना है, क्योंकि कई बार आप देखते होंगे जाति प्रमाण पत्र आपके रिजेक्ट भी कर दिए जाते हैं, उनका भी गाइडलाइन मैं आपको बताऊंगा कौन सा डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है और जब आपकी प्रमाण पत्र बन जाती है तो उससे आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, उसकी भी जानकारी इस video में आपको लाइव दिखाई जाएगी। आप अंत तक जुड़े रहिएगा, पूरी जानकारी अगर आपको समझना है तो video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिलती रहेगी। आप सभी के लिए हमने Whatsapp Channel बनाया है, जहां जरूर जुड़िए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। सारी अपडेट आपको वहां पर भी आपको मिलती रहती है। फिलहाल स्क्रीन पर चलते हैं, डिटेल जानकारी देते हैं जाति प्रमाण पत्र आप कैसे बना सकते हैं।
jati praman patra बनाने के लिए आपको आना होगा आरटीपीएस के ऑफिशियल Website पर, या डायरेक्ट आप गूगल में लिखेंगे Online update STM first website मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहीं पर आपको मिलेगा jati niwas aay, यहाँ से अप्लाई करें और डाउनलोड करें। इस वाले लिंक पर भी क्लिक करेंगे तो पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसके बारे में आप समझ लीजिएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलता है, इस पर भी क्लिक करेंगे तो आप आरटीपीएस के ऑफिशियल Website पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करने का दो ऑप्शन होते हैं। पहला ऑनलाइन आवेदन दे, इसमें ही आप देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा सामान्य प्रशासन विभाग का, जिस पर क्लिक कर कर यहीं से आप आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इस video में प्रॉपर हम जाति प्रमाण पत्र के बारे में बात कर रहे हैं। हमने ऑलरेडी आय प्रमाण पत्र और आवासीय प्रमाण पत्र के ऊपर video बना दिया है। जितने भी सर्विस है सब पर video बना हुआ है। प्ले लिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आप डायरेक्ट jati praman patra निर्गमन पर क्लिक करेंगे तो आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला है आप अंचल स्तर से बनाना चाहते हैं, अनुमंडल स्तर से या जिला स्तर से, वो बताएंगे। तो सबसे पहले आपको अपना अंचल स्तर से ही बनाना होता है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये फॉर्म खुलता है। तो ये पहला तरीका था। दूसरा तरीका है आप डायरेक्ट यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, जिस पर क्लिक करें, लॉगिन कर कर आगे बढ़े, जिस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको मेरी पहचान के पोर्टल जो होगा उस पर रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर लॉगिन करने के लिए अगर आप इस पर पहले से रजिस्टर्ड होंगे तो डायरेक्ट अपना मोबाइल नंबर, पासवर्ड या मोबाइल पर ओटीपी अनवा कर डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो इस पर डिटेल video हमने ऑलरेडी बनाया है कि आप जाति आवासीय आय बनाने के लिए फ्री में आईडी पासवर्ड कैसे ले सकते हैं। इससे बेनिफिट ये होता है कि मेरी पहचान का अगर आईडी पासवर्ड से आप अप्लाई करते हैं तो भविष्य में कभी भी अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहेंगे तो आपके पास कोई प्रूफ नहीं भी होगा, आप अपना आईडी पासवर्ड की मदद से आसानी से अपना सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये बेनिफिट होता है।
आपके नंबर पर जो ओटीपी गया होगा उसे डालकर साइन इन जैसे ही करेंगे तो आप इस प्रकार इस पर लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई फॉर सर्विस का, जिस पर क्लिक करेंगे। एक ऑप्शन मिलेगा व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस का, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सर्च बॉक्स मिलता है, इसमें आपको लिखना है, क्योंकि हम बता रहे हैं कास्ट सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना, तो यहाँ पर कास्ट आप लिखेंगे तो आपके सामने कास्ट सर्टिफिकेट बनाने का तीन ऑप्शन है। पहला डीएम लेवल, दूसरा आरओ लेवल और तीसरा एसडीओ लेवल। तो पहला स्टेज जो होता है आरओ लेवल से ही आपको कोई भी प्रमाण पत्र बनाना होगा, यहाँ से बन जाएगा, तो फिर एसडीओ लेवल से बना सकते हैं, फिर आप डीएम लेवल से बना सकते हैं। तो अलग अलग टॉपिक पे video बहुत जल्द आएगी, उससे आप देखकर अलग अलग लेवल से आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले आरओ लेवल से आप अप्लाई कर लीजिएगा, ये होना जरूरी है। जैसे आप यहाँ पर आएंगे तो सबसे पहले आपको अपना जेंडर बताना होगा, लड़का है तो लड़का यानी पुरुष या लड़की है तो स्त्री वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। अभिवादन लगाते तो ठीक है, अन्यथा कोई अभिवादन नहीं वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। आपका जो भी नाम होगा यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे ऑटोमेटिक हिंदी में आपका नाम आ जाएगा। अगर यहाँ पर कोई गलती होती है गूगल इनपुट का या आपके कीबोर्ड में जो होगा आ, ये इंग्लिश लिखते हैं तो हिंदी आ जाता है, इसके मदद से इससे सुधार लीजिएगा। पिताजी का जो नाम होगा डालेंगे, हिंदी में देखने को मिलेगा। माताजी का नाम यहाँ डालेंगे, यहाँ पर हिंदी में देखने को मिलेगा। कोई विवाहित महिला है तो अपने हस्बैंड का नाम देना चाहे तो दे सकते हैं, वो हिंदी में नाम देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, क्योंकि सर्टिफिकेट जब भी बन जाता है तो उसी नंबर पर आपको लिंक भेज दिया जाता है, जिसके मदद से आप आसानी से उसे डाउनलोड कर पाएंगे। ईमेल आईडी को भी डालना जरूरी इसलिए है क्योंकि जब भी बन जाएगा तो आपको वहीं पर ये लिंक भेज दिया जाएगा, वहां से आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आपका राज्य जो भी होगा उससे चयन करेंगे, जिला जो भी होगा आप उससे चयन करेंगे, जो भी आपका अनुमंडल होगा उससे आपको चयन करना है, जो भी आपका ब्लॉक होगा उससे आपको चयन करना है। अब यहाँ पर स्थानीय निकाय का प्रकार बताना है, ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो ग्राम पंचायत चुने, नगर निगम से आते हैं तो नगर निगम चुने, नगर परिषद से आते हैं तो उसे चुने। आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी को यहाँ से चयन करेंगे, वार्ड नंबर अपना बताएंगे, जो भी आपका पंचायत होगा पंचायत को यहाँ से चयन करेंगे, विलेज का नाम लिखेंगे, पोस्ट ऑफिस लिखेंगे, पुलिस स्टेशन डालेंगे और जो पिन कोड है उसे आपको डालना है। अगर आपका प्रेजेंट और जो परमानेंट एड्रेस दोनों अगर सामान्य है आप इस चेक बॉक्स पर टिक करेंगे, दोनों फिल होगा। अगर अलग अलग है तो अलग अलग जानकारी को फिल करना है। देखिए महिला के केस में जाति प्रमाण पत्र बनाते हैं, अगर किसी महिला को अप्लाई करते हैं तो खास रूप से आपको ध्यान ये रखना है, ऊपर वाला जो एड्रेस आप यहाँ पर चुने हैं वो उनके पिता वाला चुनना है। इन बातों को ध्यान रखिएगा। परमानेंट एड्रेस यानी उनके पिता का जो एड्रेस होगा उससे आप यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर देखेंगे प्रेजेंट एड्रेस में जहाँ उनकी शादी हुई है वो एड्रेस आपको डालना है। बाकी पुरुष केस में अप्लाई करते हैं तो उसमें आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होती, लेकिन महिला के केस में इस बातों को आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। बाकी नीचे आना है, यहाँ पर आपको अपना फोटोग्राफ अपलोड करना है। आप क्या करते हैं उसके जानकारी आपको देना है, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी को चुनेंगे और आपका जो भी जाति होगा यहाँ पर सभी जाति का नाम मिलता है उसे चयन करेंगे। आपका उपजाति जो भी होगा आप यहाँ से इससे चयन करेंगे। नीचे आपको आना है, यहाँ पर आपको कैप्चा कोड मिलेगा, उसे आपको फिल करना है। एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने फॉर्म का प्रीव्यू आता है। एक बार अच्छे से जानकारी मिलान करें, कोई जानकारी गलत है तो अभी आप एडिट कर सकते हैं, जानकारी सही है। अटैच इनरक्चर का ऑप्शन मिलता है, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, एक बार पुनः आपको बोला जाता है कि इसके लिए डॉक्यूमेंट आपको देने होंगे। डॉक्यूमेंट में कई सारे ऑप्शन हैं, आप जो भी देना चाहते हैं उससे चयन करेंगे और उस डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। हमने आधार कार्ड चुना है, आधार कार्ड को यहाँ से अपलोड करेंगे। ध्यान रखेंगे आधार कार्ड जब डालते हैं तो उसका आगे का साइड और पीछे का साइड दोनों स्कैन कर कर अपलोड करेंगे। उसके बाद ही आपको सेव इनरक्चर वाले विकल्प पर क्लिक करना है और आपके सामने फॉर्म का फाइनल प्रीव्यू आता है। एक बार जानकारी को देख लीजिएगा। देखने के बाद एक ऑप्शन सबमिट का मिलता है, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, इस प्रकार आपका जो फॉर्म है सफलतापूर्वक सबमिट होता है। अब यहाँ पर बताया गया है कि आपका जो ये प्रमाण पत्र है कब इशू कर दिया जाएगा, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। इसका प्रिंट निकालकर अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। जब इसका टाइम पूरा हो जाएगा तो इसे डाउनलोड करने के लिए हमने लिंक दे दिया है। डाउनलोड सर्टिफिकेट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। सेम आपको अपना जो रेफरेंस नंबर मिला है बी आई सी सी ओ कर कर होगा, उससे आपको यहाँ पर फिल करना है। नाम बताएंगे कि किन के नाम से हमने अप्लाई किया है, इंग्लिश में लिखना है। कैप्चा कोड को डालना है। एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड सर्टिफिकेट का, जिस पर क्लिक कर कर अपना प्रमाण पत्र को डाउनलोड कर सकते हैं। किसी को अगर प्रमाण पत्र की अर्जेंट है, उनको एक से दो दिनों में ज़रूरत है, तो अप्लाई करने के बाद जो प्रिंट निकला है, इसमें जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है उन दोनों को अटैच कर कर अपने नज़दीकी आरटीपीएस काउंटर पर जाकर भी आप इन प्रमाण पत्र को प्राप्त कर सकते हैं, अप्रूव करवा सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया कि कैसे जाति प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। साथ ही साथ प्रमाण पत्र जब बन जाता है तो उसे कैसे डाउनलोड किया जाता है उसके बारे में भी हमने आपको जानकारी दिया। किसी को अगर जाति प्रमाण पत्र अर्जेंट बनाना है, तत्काल में बनाना है, तो उस पर डिटेल वीडियो ऑलरेडी हमने बना दिया है। यहाँ पर वीडियो मिलेगा, देख लीजिएगा। इनकम सर्टिफिकेट कैसे बनाना है वो वीडियो यहाँ पर मिलेगा, देखकर आप अप्लाई कर सकते हैं। धन्यवाद।